Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. वे उनकी बेचियों के बारे में कुछ नहीं बोला. वे उनकी जवान हो रहे ही बेटिने ज़से वाद वाद करने के लिए इसका फायदा उठाने के लिए कम से कम इस पोचे इस तर पना उतरा जाएं के लिए बिहार के बेटिया में पिछले चार पांच दिनों से हो रही लगातार बारिश की वज़ा से पूरा शहर तापू में तब्दील हो गया बारिश की वज़ा से लोगों को कहीं भी आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है आलम यह है कि शहर का आधा हिस्सा पानी में जूबा दिखाई दे रहा है बेटिया के कई लगों के लिए लोगों ने आवेदन किया है किन्तिय कार्मिक मंतराले ने बताया कि सेयुख सचिफ के दस पड़ों के लिए आवेदन करने की आखरी तारीख यानि 30 जुलाई तक कुल 6,077 आवेदन पहुंचे यानि एक पोस्ट के लिए 600 से ज्यादा लोगों के बीच लगों ने और उम्मीदवारों के इंटर्व्यू के लिए UPSC की मदद ली जा सकती। सीधी भरती के लिए नीजी और गायर सरकारी संस्थाओं में 15 साल तक काम करने का अनुभव रखने वालों से आवेदन मंगाय गए थी। कुछ लोग अपना सामान लेकर पैदल जाते भी दिखे। बहार से इतने बड़े पत्थर गिरे कि उन्हें हटाने के लिए कई मशीनों को लगाना पड़ा। कुछ लोग पैदल ही पत्थरों के उपर से निकलने लगे। रास्टे में फसे हुए लोगों ने प्रिशासन पर लापरवाही कारोप लगाया। रास्ता बंद होने की वज़ा से वहाँ सबसे ज़्यादा परिशानी बच्चों, महिलाओं और बुज़ूर्गों को ही जो घंटों तक वहां फसे रहे। लखनव में पुलिस वाला 20 सड़क पर एक आटो चलाने वाले को पीटने लगा। बताया गया कि आटो की टककर से रिक्षे पर बैठी एक महिला को चोट लग गई। जिसके बाद मौके पर पहुचे पुलिस वालों में पुलिस वाला आटो वाले के बाल पकड़ कर खीचने लगा। इसके बाद उसने आटो वाले को सड़क पर गिरा दिया और पैरों से मारने लगा। पुलिस कर्मी यही नहीं रुका। उसने अपना एक पैर आटो वाले क के सीने पर रख दिया और उसे गालियां देने लगा इस दौरान आटो चालक पुलिस कर्मी से लगातार छोड़ देने की गुहार लगाता रहा लेकिन पुलिस कर्मी पर इसका कोई असर नहीं पड़ा इस पूरी घटना के दौरान वहां आसपास कई लोग खड़े नजर आए लेकिन किसी ने भी आटो वाले को बचाने की कोशिश नहीं की वहीं इस मामले के मीडिया में आने के बाद आरोपी सिपाही और मौके पे मौझूद पियारवी इंचार्ज वो सस्पेंड कर दिया गया साथ ही आरोपी सिपाही के खलाफ एफ़ायर भी दर्ज करवाई गई है पियारवी पे तैनाज सिपाही आनंद प्रताफ सिंग ने अपना इस्टेंडर्ड जो प्रोटोकॉल होता है ऐसी घटनाओ को हैंडल करने का इस्टेंडर्ड प्रोटोकॉल को ना अपनाते हुए अवैधानिक तरीके से उसमें उसके साथ आटो चालक जो था उसको इसाथ मारपिटाई की ये कहते हुए कि वो नशे में है उसके इस कृत्ति के लिए उसको तथकाल प्रभाव से निलम्वित किया गया प्यारवी का कमांडर जो पास्वें ही मुख दढ़सक बनके जो तथा कधित खड़ा था वहांपर जिसने उसकी मदद नहीं की उसको निलम्वित किया गया है इसके अलावा इसी प्रकरण में जो ओटो रिक्षा चालक है उसकी तहरीर के आधार पर एक मुकदमा अंतरगत धारा 323, 504, 506 और 352 ये दर्ज कर दिया गया है कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने एक बार फिर आरेसेस के तुलना मुसलिम ब्रदर्वूट से की लंदन में भारतिय पत्रकारों से बात करते हुए राहूल ने कहा कि मुसलिम ब्रदर्वूट और आरेसेस दोनों संगठन देश के संस्थानों को क्याप्चर करना चाते हैं, दोनों संगचनों में काफी समानता हैं. मेट इयूं में कि ते शोल को चेहीम जरी जरी पतानीफ प्राकोर हैं. इस जरी को दोनेजिया में कि चेही जरी, ब्रीमी थालागे में क μच जरी प्राओं. य्यून में मुंत् league जरी वक्र्णिशों कि ऑ deeply impev best eonि जरी कि प्राओं कर Pokémon! किरेंगे थे कि अए थे बेड़े सेशारी कुष्ट गजराव थे, खिलेड़ थेक असे इलाव काफ इलावेंग विड़िवानिस इलाव नुटॉट हैं वो खिलावेंगरा वो खुट चुट इलावेंगराव सहरो रिंवानिसान का सिरे अंट विल्च देट सा और प्रय गालिविया थाया ली है बॉज बने तरहा दिसे विर आपने शोग्द को फिर रूप निग करता है उरको बॉस्लिम ब्रधर हुड और आप श्री अपने हैं धो प्राइब सन्टम नहीं समझ में हुड़ा है दूसरी तरफ एक संग्ठन ऐसा है जो हमेशा लोगतंत्र वादी संसदी लोगतंत्र को पुष्ट करने वाले आधरणी अटल विहारी वाजपई जैसा भारत के राष्टपती रामनात को विंद्जी जैसा व्यक्तित तु दिया है राहूल गांधी ने कहा कि वो फिल्हाल प्रुधान मंसुर बनने के बारे में नहीं सोच रहे हैं और एक वैचारिक लड़ाई लड़ने वाले के तौर पर खुद को देखते हैं राहूल के मताबिक 2014 के बाद उनमें ये बदलाव आया प्रुद जैसलिंच को अटिन है उन जाम लगाई लौक ट्रुद भी ट्रुद विर खुद बखुद चारिक। this is really the the change that has come in me between I realized after 2014 then there is a risk to the Indian state to the Indian way of doing it and I'm defendant I don't see myself that this way or that way I just get up in the morning and I see okay how do I defend the Indian institutional structure how प्रधान मंत्री मोधी पर निशाना साधा राहूल ने आरोप लगाया कि बैंकों ने नीरब मोधी को 35,000 करोड दिये और प्रधान मंत्री ने उन्हें जाने दिया राहूल ने विजय मालिया को अलग भारते जेल में रखने को लेकर भी सवाल खड़े किये । मिरली मिर्मालया प्रधान में थैटार। भी सेन विजय को अरह ज्या और कर दो कि विज्वादे को बहले कर दिए को पर खड़ सब्तलवdal को हो अस्तिवर भी सारथ को दिये तड़ोजन करोड रसे बहले को बहले जाர् House Cocado एक प्रवूप एंडी नियुक्ष नियुकॉड एपने पहने में टीस अजयूदी मेट आप टॉस में यांड थी खाए वाल लंदन में रहूल गादी ने काहा की आप अपने विरोधी को गले लगा सकती है और महात्मा गांदी नहरू सहित कई नेताओं ने बाहर जाकर दुनिया के लिए और फिर देश के लिए काम किया जबकि प्रधान मंत्री मोदी ये कहकर देश का अपमान कर रहे हैं कि उनके आने से पहले कोई विकास नहीं हुआ कि हमारी जो पार्टी है ये नराज में शुरू की थे महात्मा गांदी जी नराइग घवाल्ला नहरूऊ जी बाहला नहरूद इनराय थे सर्दार पंडेल अमबेटकर जी क्षिश ग непुस्थि कि सब कर इनराइग सब के सब बाहर गये दुनिया को देखा नई तरीके से सोचा और फिर उन्होंने अपनी देश की मदद की झाल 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 झाल